1566 में अकबर के दरबार के नवरत्न राजा टोडरमल जब अपनी तीर्थ यात्रा पर यहां से गुजर रहे थे तो उन्हें लूट लिया गया। तत्पश्चात अकबर ने अपने मनसबदार फिरोजशाह को यहां बीहणों में भेजा। मनसबदार फिरोजशाह ने यहां से लुटेरों का सफाया कर दिया। बाद में अकबर ने इस जगह फिरोजाबाद आबाद कराया, जो पहले चंदवाड नाम से जाना जाता था। ये वर्तमान शहर से 6 किलोमीटर दूर स्थित है। बारहवीं शताब्दी में चंदवाड एक महत्वपूर्ण स्थल था। चंदवाड में राजा चंद्रसेन के किले के खंडहर इन बीहड़ों में छिपे हैं। बचे कुचे आज भी खंडित अवस्था में खड़े हैं। यहाँ खुदाई करने पर आज भी ऐसी वस्तुएं प्राप्त होती है जो उस काल को प्रमाणित करती है। ये वह स्थल है जहां अनेकों जैन ग्रंथों की रचना भी हुई है। 1184 ईस्वी में मोहम्मद गौरी और कन्नौज के राजा जयचंद राठौर के बीच एक युद्ध लड़ा गया था। राजा जयचंद हाथी पर सवार थे। युद्ध के दौरान उनकी आंख में एक तीर लगा जिससे उनकी मृत्यु हो गई। उस समय के राजनैतिक माहौल में उन पर यह आरोप लगाया गया कि जयचंद ने पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ मोहम्मद गौरी का साथ दिया था। यहीं से राजा जयचंद को गद्दार कहा जाने लगा। 1737 में मराठों के दिल्ली आक्रमण के दौरान बाजीराव और मस्तानी ने फिरोजाबाद में युद्ध किया था। इसे विडंबना ही कहा जाएगा कि पुरातत्व विभाग ने इस ऐतिहासिक घटना की अनदेखी की। आज बची कुची खंडित इमारतें अपने अस्तित्व की अंतिम लड़ाई लड़ रही है। वर्तमान में फिरोजाबाद विश्व में कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ की चूड़ियों की खनक भारत के घर घर में सुनी जा सकती है। आज फिरोजाबाद कांच से बने सजावटी सामान, वैज्ञानिक उपकरण और इलेक्ट्रिक बल्ब आदि के लिए प्रसिद्ध है। इस शहर के अधिकांश लोग कांच के किसी न किसी सामान के निर्माण से जुड़े उद्यम में लगे हैं।